नमस्का सुप्रभाद स्वागत है आपका नियूजनाइन नेटवर्क में। मैं हूँ दीपिका और आप देख रहे हैं मॉर्निंग बुलेटिंग। यहाँ आप देखेंगे देश और प्रदेश की तमाम छोटी और बड़ी खबरे हैं। बरेली में रेलवे स्टेशन पर बनी 500 साल पुरानी मजार हटाने को लेकर शुरू हाव विवाद जाने पूरा मामला हल्दवानी में रेलवे की जमीन पर हुए अतिक्रमन को हटाने को लेकर सियासी संग्राम मजा हुआ है। वहीं अब बरेली के इजतनगर रेलवे स्टेशन पर बनी 500 साल पुरानी मजार को हटाने को लेकर भी विवाद खड़ा हो गया है। कोई कोर्ट नहीं पहुंचा। अब सुनवाई की अगली तारीक 29 जन्वरी तै की गई है। वहीं एहतियातन रेलवे स्टेशन पर भारी संख्या में आर्पी एफ, जी आर्पी और पी एसी को लगाया गया है। प्लैटफॉर्म नंबर एक पर है मजार पूर्वोत्तर रेलवे के प्रमुख रेलवे स्टेशनों में से एक इजतनगर रेलवे स्टेशन है। जिसे रेलवे प्रशासन में हटाने के लिए नोटिस जारी किया था। जिसकी पहली तारीख दो जनवरी लगी और उसके बाद पांच जनवरी। अब सुनवाई की अगली तारीख 29 जनवरी है जिसमें रेलवे को अपना पक्ष रखने का समय दिया गया है। यानि ये साफ हो गया है कि 29 जनवरी तक मजार सुरक्षित है। उसे हटाया नहीं जा सकता। पंद्रह सोचट में बनी थी सइद नन्हे शाह की मजार सन पंद्रह सोचट में बनी थी। तब यहां पर रेलवे स्टेशन नहीं था। अब रेलवे प्रशासन ने मुगलों के समय में बनी मजार को हटाने के लिए कमर कसली है। वही मुसलिम समुदाय में मजार हटाने को लेकर जबर्दस आक्रोश है। मुसलिम संगटनों का कहना है कि जब मजार को हटाना ही था तो उसका सौंदर्य करण क्यों किया गया। दरसल ये मजार पहले रेलवे ट्रैक के बीच में थी। जिसके बाद रेलवे ने इस स्टेशन का काया कल्प किया और एरपोर्ट की तर्च पर इस स्टेशन को बनाया गया। तब इस मजार का भी सौंदर्य करण किया गया था। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।